फ्रेंड तो आज की इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे Selection पार्ट टू को। अगर मेरा Selection पार्ट वन का वीडियो नहीं देखा है तो आप जाके देख सकते हैं और सीख सकते हैं कि microsoft word में mouse के द्वारा Selection कैसे किया जाता है। आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे keyboard के द्वारा Selection हम लोग कैसे करते हैं, यानी कि मेनली मेरा शॉर्टकट की पे फोकस रहेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आज का सबसे पहला Selection है कि अगर आपके किसी भी डॉक्यूमेंट में, मान लीजिए इतना डॉक्यूमेंट है इसमें से आपका कहीं भी इस प्रकार से यहाँ पे आपका कर्सर है, ठीक है, और इस स्थान से मेरे को लेफ्ट की ओर Selection करना है, राइट। तो लेफ्ट की ओर Selection करने के लिए आप अपने keyboard से क्या यूज करेंगे, क्या शॉर्टकट की यूज करेंगे, तो इसके लिए आप यूज करेंगे अपने keyboard से शिफ्ट बटन के साथ होम बटन को जैसे ही प्रेस करेंगे, आपका जिस स्थान पे कर्सर रहेगा उस स्थान से लेफ्ट की ओर कुछ इस प्रकार से Selection हो जाएगा, ठीक है। मान लीजिए कि मेरा कर्सर यहाँ है, एंड ऑफ दी लाइन है, तो आपका क्या होगा, सिर्फ इसी लाइन को होगा, ना कि आपका ये पूरा लाइन करेगा। जिस पे जहां पे कर्सर है बस वही लाइन को आपका स्टार्टिंग तक Selection करेगा। तो चलिए हम यहाँ पे कर्सर को रखते हैं और यहाँ पे शिफ्ट के साथ होम बटन को प्रेस करते हैं और देख पाएंगे कि जहां पे मेरा कर्सर था उस स्थान से लेफ्ट की ओर वो पूरा लाइन को Selection कर लिया। अगले Selection की ओर बढ़ते हैं और हम लोग सीखेंगे, अभी हमने सीखा लेफ्ट की ओर, अब हम लोग सीखेंगे राइट की ओर Selection करने के लिए हम लोग क्या शॉर्टकट की यूज का यूज करते हैं। तो अगर मेरे को राइट की ओर Selection करना होगा, राइट, तो इसके लिए आपको क्या करना है, जैसे मान लीजिए कि मेरा कर्सर यहाँ पे है और राइट की ओर मेरे को Selection करना है, तो इसके लिए आपको क्या करना है, शिफ्ट के साथ इंड बटन, होम के नीचे आपको मिलेगा इंड बटन, उसको आप प्रेस करेंगे तो ये हो क्या होगा, आपका जहां पे कर्सर रहेगा उस स्थान से आपका राइट की ओर Selection करेगा। अगर मेरा कर्सर को यहाँ पे हम रखते हैं और उसके बाद शिफ्ट के साथ इंड बटन को प्रेस करते हैं तो आप देख पाएंगे कि जहां पे मेरा कर्सर था उस स्थान से मेरा राइट की ओर पूरा का पूरा उस लाइन को सिलेक्ट कर लिया। बात करते हैं अगले Selection के लिए, जिसमें हम लोग सीखेंगे कि जिस स्थान पे मेरा कर्सर है उस स्थान से मेरे को नीचे का पूरा डॉक्यूमेंट को Selection करना है। नीचे का, जैसे मान लीजिए कि यहाँ पे मैंने कर्सर को रखा इस स्थान पे और इस स्थान से मेरे को नीचे को पूरा डॉक्यूमेंट कुछ इस प्रकार से Selection करना है। तो इसको ऐसे करने में तो काफी ज्यादा समय लगने वाला है, तो आपको ऐसे नहीं करना है। आपको यहाँ पे क्या करना है, मान लीजिए कि मेरा इस स्थान पे कर्सर है और आपको यहाँ पे अपने keyboard से प्रेस करना है कंट्रोल शिफ्ट और यहाँ पे आपको इंड बटन जैसे ही प्रेस करेंगे तो आप देख पाएंगे कि आपका उस स्थान से नीचे की ओर पूरा का पूरा Selection हो चुका है। देख सकते हैं आप यहाँ पे, यहाँ पे मान लीजिए कर्सर रखते हैं और यहाँ से हम लोग क्या करते हैं, कंट्रोल शिफ्ट और इंड बटन जैसे ही प्रेस करेंगे आपको देख पाएंगे कि वहां से पूरा का पूरा Selection हो चुका है। अगर यही चीज आप यहाँ पे रखते हैं तो पूरा डॉक्यूमेंट आपका Selection हो जाएगा। जैसे मान लीजिए कंट्रोल शिफ्ट और इंड बटन जैसे ही प्रेस करते हैं तो आप देख सकते हैं पूरा का पूरा आपका डॉक्यूमेंट Selection हो चुका है।
बात करते हैं अगले Selection की ओर, जिसमें हम लोग सीखेंगे कि मेरा कर्सर जहाँ पे है उस स्थान से अगर ऊपर की ओर Selection पूरा का पूरा डॉक्यूमेंट करना है, जैसे मान लीजिए कर्सर मेरा यहाँ पे है और यहाँ से कुछ इस प्रकार से मेरे को Selection करना है, तो ऐसे तो आपको करने में काफी ज्यादा समय लग जाएगा। तो आप इस प्रकार से ना करके आप यहाँ पे क्या करेंगे, कंट्रोल शिफ्ट और होम बटन को जैसे ही प्रेस करेंगे तो उस स्थान से आपका ऊपर का जितना भी डॉक्यूमेंट रहेगा सारा का सारा Selection होने वाला है। अगर यही चीज आप एंड ऑफ द डॉक्यूमेंट रखते हैं कर्सर को, मान लीजिए कि आपका कर्सर यहाँ पे है और यहाँ पे आपने कर्सर को रख के कंट्रोल शिफ्ट और यहाँ पे होम बटन को जैसे ही प्रेस करेंगे तो ये पूरा का पूरा डॉक्यूमेंट आपका Selection होने वाला है। नेक्स्ट हम लोग Selection सीखेंगे कि मान लीजिए कि मेरे को सिर्फ एक लाइन को Selection करना है, यानी कि एक पूरा लाइन यहाँ से यहाँ से स्टार्ट होगा और यहाँ से ये इतना दूर चलेगा, ये पूरा एक लाइन है कंप्लीटली। तो इसको अगर Selection करना होगा तो आप ऐसे करते हैं, ड्रैग करते हैं, ऐसे करने में आपको काफी ज्यादा समय लगता है। तो आपको इसको Selection करने के लिए क्या करना है, अपने keyboard से कंट्रोल बटन को प्रेस करके, कंट्रोल बटन को प्रेस करके और इस लाइन के कहीं भी किसी भी पार्ट पे mouse का लेफ्ट बटन प्रेस कर देंगे और ये आपका Selection हो जाएगा। जैसे देखिए मेरा ये एक पूरा लाइन यहाँ से यहाँ तक था, इसीलिए यहाँ से यहाँ तक था, हमने यहाँ पे ध्यान नहीं दिया था, इसीलिए हम लोग यहाँ से यहाँ तक। जैसे मान लीजिए कि हमने यहाँ पे कंट्रोल बटन प्रेस करके यहाँ कहीं भी क्लिक करते हैं और देख सकते हैं ये लाइन मेरा कुछ इस प्रकार से पूरा मेरा Selection हो रहा है। उसी तरीके से मान लीजिए कि मेरे को ये लाइन वाला Selection करना है, इसका स्टार्टिंग और एंडिंग पॉइंट यहाँ है, तो जैसे ही आप यहाँ पे कंट्रोल बटन प्रेस करेंगे, कंट्रोल बटन प्रेस करके आप यहाँ पे इस कहीं भी क्लिक करेंगे, जैसे मान लीजिए इसके लास्ट में करते हैं और देख सकते हैं कि आपका पूरा का पूरा लाइन Selection हो सकता है। तो ये आपको काफी काम आएगा इस तरह के लाइन को आपको Selection करने में या किसी भी एक कंप्लीट लाइन को Selection करने के लिए। अगले Selection की ओर हम लोग बात करेंगे जिसमें हम लोग सीखेंगे कि अल्फाबेटिकली Selection कैसे किया जाता है keyboard के थ्रू। तो अल्फाबेटिकली Selection करने के लिए आपको क्या करना होता है, जैसे मान लीजिए कि यहाँ पे पिक्चर के पास मेरा कर्सर रखा हुआ है और इसके बाद हमको ये पिक्चर को सिलेक्ट करना है अल्फाबेटिकली। अल्फाबेटिकली करने का मतलब है कि एक एक लेटर को आपको Selection करना है। तो इसके लिए आप क्या करेंगे, शिफ्ट बटन प्रेस करके आप यहाँ पे एरो की के अगर राइट साइड में यानी कि पिक्चर राइट साइड में लिखा हुआ है तो राइट एरो को क्लिक क्लिक करेंगे, अगर लेफ्ट साइड में आपको करना होता है तो लेफ्ट एरो को क्लिक करते हैं। तो मेरे को पिक्चर को सिलेक्ट करना है तो यहाँ पे क्या करेंगे, शिफ्ट के साथ राइट एरो को हम लोग क्लिक करेंगे। देख सकते हैं आप यहाँ पे एक का एक लेटर यहाँ पे Selection हो रहा है। चलिए इसको हम फोकस करके थोड़ा सा दिखा देते हैं, इसके थोड़ा सा जूम कर देते हैं ताकि आपको देखने में आसानी हो। जैसे मान लीजिए कि यहाँ पे इस बार हम कर्सर को रख दिए और उसके बाद यहाँ पे हम लोग शिफ्ट के साथ राइट एरो प्रेस कर रहे हैं। देख सकते हैं आपको एक एक लेटर को यहाँ से आप Selection कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप अल्फाबेटिकली Selection कर सकते हैं।
नेक्स्ट हम लोग सीखेंगे कि अगर आपको वन टाइम प्रेस करें keyboard से और एक वर्ड Selection हो जाए, ठीक है, वन टाइम keyboard से प्रेस करें और एक वर्ड को हम लोग Selection कर पाए, तो इसके लिए आप क्या करेंगे? तो इसके लिए यहाँ पे आपका shortcut key होता है। जैसे मान ली कि यहाँ पे हमने कर्सर को रखा और जैसे ही हम वन टाइम प्रेस करेंगे मेरा वो क्लिक पूरा का पूरा सिलेक्ट हो जाएगा। दूसरा टाइम जैसे ही प्रेस करेंगे इंसर्ट Selection हो जाना चाहिए। तो इसके लिए आपको प्रेस करना है अपने keyboard से कंट्रोल शिफ्ट और राइट एरो की। जैसे ही आप प्रेस करेंगे तो आप देख सकते हैं कि वन टाइम प्रेस किए तो एक Selection हो गया, दूसरा टाइम करेंगे तो यहाँ पे इंसर्ट पूरा Selection हो गया, तीसरा टाइम करेंगे तो एंड Selection हो गया। तो इस तरीके से वह एक पूरा वर्ड को सिलेक्ट करने के लिए वन टाइम में वन क्लिक में आपको क्या प्रेस करना है, कंट्रोल शिफ्ट और राइट में करना है तो राइट एरो, लेफ्ट में करना है तो लेफ्ट एरो। अगर मान लीजिए कि आपने एक दो कर लिया Selection, उसके बाद आपको पूरा का पूरा लाइन करना है तो उसके बाद कंट्रोल शिफ्ट और डाउन एरो को प्रेस करना है, पूरा का पूरा आपका Paragraph Selection हो जाएगा इस प्रकार से, ठीक है। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं।